हाय दोस्तों, welcome to my YouTube channel. आज हम आप लोगों को 40 वाट की ट्यूबलाइट के चोक का डिज़ाइन बताएंगे। 40 वाट की ट्यूबलाइट का चोक का डिज़ाइन बताएंगे। ये ईडीडी की क्लास के अंतर्गत है। किसकी क्लास के? ईडीडी फर्स्ट की क्लास के अंतर्गत आपको बताएंगे, ठीक, किसकी चोक की डिज़ाइन करना। तो पूर्वानुमान से हम शुरू करते हैं। देखेंगे इसमें हमारी करंट नहीं दिया है तो हम करंट वाले हिस्से को ले सकते हैं पूर्वानुमान से, या फिर हम कैलकुलेट से ले सकते हैं। देखेंगे यहाँ इसकी जो प्रचालन धारा आएगी, पहली बात हम कह सकते हैं यहाँ पे ए पॉइंट करके दे दिया हमने। यहाँ पे हम कह सकते हैं ट्यूबलाइट की, ठीक, ट्यूबलाइट की प्रचालन धारा, ठीक, प्रचालन चलन मतलब ऑपरेटिंग करंट, ठीक, ट्यूबलाइट की प्रचालन करंट या धारा, ठीक। अगर इसकी मैं बात करता हूँ, यहाँ आई डिनोट कर रहा हूँ इसे, यहाँ पे देखते चलेंगे, आई डिनोट कर रहा हूँ इसे, और ये लिख रहा हूँ हमारा कितना है 0.43 एम्पियर। ये आया कहाँ से, अगर इसको मैं दिखाऊं एक अलग पेज पे मैं दिखा दे रहा हूँ, अगर इस ये आया कहाँ से, ये यहाँ से देख सकते हैं। देखिए इसे मैं दिखा रहा हूँ, यहाँ पे आपको P दिया है, कितना दिया है 40, यहाँ P 40 दिया है, V दिया है आपके पास 240 दिया है। कास फाई अगर आप पूर्वानुमान से मान लेंगे तो 0.8 मान सकते हैं कास फाई, लेकिन यहाँ पे 0.8 नहीं बल्कि 0.5 मानेंगे क्योंकि इंडक्टिव है, तो जब इंडक्टिव होता है तो करंट लैगिंग होता है, तो वहाँ पे करंट बहुत पावर फैक्टर लैगिंग होता है, तो वहाँ पे हमारा 0.5 लिया जाएगा। और इफिशियंसी अगर मानते हैं तो ये हम ले सकते हैं कितना, 0.8 ले रहे हैं, ठीक, ये हमने इफिशियंसी ले रखा, तो इतना हमने ले रखा, तो पावर का फार्मूला हो जाएगा P equal to V I cos phi into efficiency, ये हो जाएगा। यहाँ से अगर आई अगर निकालेंगे तो P upon V cos phi into efficiency, ये हो जाएगा। P की वैल्यू 40, V की वैल्यू 240 और कास फाई की जो वैल्यू है वो 0.5 यहाँ लिख रहे हैं 0.5, और इफिशियंसी की वैल्यू कितनी है 0.8। इसे अगर हल करेंगे तो ये आ जाएगा लगभग इतना ही, या 1.6 ऐसे कुछ कुछ करके आएगा तो 0.41 या 2 कह सकते हो सीधा सीधा। यहाँ मैंने अगर कैलकुलेट जो मैंने किया इस भाग को मैंने कितना कैलकुलेट करके रख रखा यहाँ इतना, तो ये बात कहाँ से आया आपको समझ में आनी चाहिए। चलिए दूसरी बात मैं ले रहा हूँ, जैसा कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले लिखा था power factor cos phi, cos phi को मैं ले रहा हूँ 0.5, ये मैं पूर्वानुमान में ही मान रहा हूँ। देखो यहाँ पे कुछ क्वेश्चन में नहीं दिया गया, हम इसे पूर्वानुमान में ले रहे हैं, ठीक है। और मैं क्या ले रहा हूँ देखेंगे बी मैक्स की वैल्यू, जैसा मैंने ट्रांसफार्मर के लिए लिया था, बी मैक्स क्या था, फ्लक्स घनत्व था, क्या था, कोर जो होगा कोर की फ्लक्स घनत्व क्या था, फ्लक्स घनत्व या फ्लक्स डेंसिटी कह सकते हो। क्या कह सकते हो? फ्लक्स घनत्व या फिर फ्लक्स डेंसिटी, इसे डिनोट करते हैं बी मैक्स से। और इसकी वैल्यू जो है वो है हमारा 1.3 वेबर प्रति मीटर स्क्वायर, वेबर प्रति मीटर स्क्वायर, ये मैंने ले रखा। तीसरा पॉइंट मैं ले रहा हूँ, देखेंगे चौथा, सॉरी डी पॉइंट मैंने लिया, चौथा पॉइंट में मैं लिया, देखेंगे स्केटिंग फैक्टर या पटलन गुणांक। क्या पटलन गुणांक मैं कहूँ या स्केटिंग फैक्टर कहूँ, जैसे उसके लिए ले रहा था, ट्रांसफार्मर के लिए ले रहा था, वैसे इसके लिए भी ले रहा हूँ स्केटिंग फैक्टर या फिर पटलन गुणांक, इसे के एस से डिनोट करते थे और इसकी वैल्यू ले रखा हूँ कितना, पॉइंट नाइन। जैसा कि देखेंगे किसके लिए, ट्रांसफार्मर वाला जो वीडियो देखेंगे वहाँ पे सेम वैसे ही ट्रांसफार्मर चोक जैसा दोनों की डिजाइन लगभग लगभग सिमिलर होती है, थोड़ी थोड़ी चेंजिंग होती है। अब यहाँ पे देखेंगे ई पॉइंट में ले रहा हूँ कि कापर के लिए, कापर के लिए करंट डेंसिटी, कापर के लिए करंट डेंसिटी, करंट डेंसिटी को कह सकते हैं धारा गुणांक, सॉरी धारा घनत्व, क्या कहेंगे, करंट डेंसिटी, ठीक, या फिर धारा घनत्व। इसके लिए अगर मैं ले रहा हूँ कॉपर के लिए तो इसे डेल्टा से डिनोट कर दे रहे हैं हम, और ये वैल्यू ले रहे हैं कितना होता है भाई, 2.3 एम्पियर प्रति एम एम स्क्वायर, ठीक, ये आपका आ जाएगा किसके लिए, करंट डेंसिटी आ गई। अब यहाँ पे देखेंगे ये मेन मेन बातें जो थी हमने इस पे ले लिया। अगर यहीं पे आपका सेफ्टी फैक्टर भी ले रहे हैं, सेफ्टी फैक्टर अगर ले रहे हैं तो वो कितना ले रहे हैं, पॉइंट एट ले रहे हैं, लेकिन इतनी मोटी मोटी बातें हमने ले रखा। यहाँ मैंने देखेंगे कुछ अलग से नहीं लिया, जो भी बात मैंने ये, ये बात मैंने ट्रांसफार्मर के लिए ले रखा था, ये भी ट्रांसफार्मर के लिए ले रखा था, ये भी ले रखा था, ये एक चीज़ नई इंक्लूड हुई है। और यहाँ पे धारा, धारा कैसे आया वो मैं कैलकुलेट करके भी निकाल सकता था, लेकिन एक स्टेप मैंने नहीं बढ़ाया, तो यहाँ से कैलकुलेट कर भी निकाल सकते थे आप लोग, ठीक है। चलिए अब मैं चलता हूँ, सबसे पहले क्या निकालता था, टर्न प्रति वोल्ट निकालता था। क्या निकालता था, पहला पॉइंट अगर मैं दे रहा हूँ कि यहाँ पे देखेंगे ये ट्यूब, ये पूर्वानुमान के बाद छोड़ देते हैं, पॉइंट यहाँ से हम पहला शुरू करते हैं। तो यहाँ पहला पॉइंट हम क्या निकालते थे, टर्न प्रति, टर्न प्रति वोल्ट, यही निकालते थे पहले हम। टर्न प्रति वोल्ट जब निकालते थे तो देखेंगे टर्न प्रति वोल्ट निकालने के लिए मुझे क्या चाहिए भाई, पावर। पावर बोले तो वीए की वैल्यू मुझे चाहिए। वीए की वैल्यू देखेंगे कैसे निकलेगी, हम उसे निकालते हैं। देखेंगे पी हमारे पास दिया है, हमें ये, ये हमें कैलकुलेट करना है। देखिए पी हमारे पास दिया है कितना है, 40, और हमारे पास क्या है, पावर फैक्टर कितना है ये भी दिया है, तो इसकी वैल्यू हमारी कितनी है, पॉइंट एट। अब आपको एक बात अगर मैं बताऊं तो ये आप अच्छे समझते होंगे, ठीक। ये, ये जो होता है आपका, ये होता है वी आई कास फाई, ठीक, ये होता है वी आई साइन फाई, और ये होता है वी आई, और इसी की वैल्यू को बोलते हैं वी ए। क्या बोलते हैं? वी ए। तो अब यहाँ पे अगर मैं वी ए निकालता हूँ तो देखेंगे, अगर आवश्यक वी ए मैं कहता हूँ चोक के लिए, यहाँ लिख दे रहा हूँ चोक के लिए, चोक के लिए आवश्यक वी ए इक्वल टू ये कितना आ जाएगा देखेंगे, ये फार्मूला होता है चोक के लिए है, देखिए चोक के लिए है तो मैं उसके लिए लिखा ये zero point two five into P, P यानी पावर, ये फार्मूला है अपान के कास फाई, ये देखिए फार्मूला होता है। ये किसके लिए है? चोक के लिए है। अगर यही आपका ट्रांसफार्मर होता तो 0.25 नहीं होता। यहाँ देखिए हमने चोक का डिजाइन का पूरा फार्मूला डेरिवेट नहीं करवाया था, सीधा न्यूमेरिकल करवा रहा हूँ, ठीक। तो अब यहाँ पे देखेंगे 0.25 इंटू पी की वैल्यू दिया है कितना, 40, और वी की वैल्यू दिया है 0.5, ठीक। अगर इसे काटते हैं तो दुगना जाएगा, ठीक, और यहाँ 2 और यहाँ 20, कितना आ गया 20 वी ए। वी ए की वैल्यू कितनी आ गई, 20 आ गया, कोई कन्फ्यूजन नहीं। अब देखेंगे वी ए हमें पता चल गया तो हम टेबल देखेंगे और टी ई की वैल्यू फाइंड करेंगे। टेबल हमारे पास कहाँ होगी, एग्जाम में मिलेगा या फिर हम अपने बुक से देखेंगे। तो 20 वी ए के लिए टी की वैल्यू कितनी है, टी ई की वैल्यू कितनी है, वो देखते हैं। देखिए ये हम टेबल दिखा रहे हैं, टेबल से देखेंगे ये 20 है, वी ए 20 है और इसके लिए टी ई की वैल्यू जो है आपकी 14 है। तो 20 वी ए के लिए जो टी ई की वैल्यू है वो कितनी है, 14 है। तो हम इसे सीधा नोट कर लेते हैं। ये हम कहाँ से लेंगे, टेबल से। ये हमने नोट कर दिया और ये मैंने कहाँ से लिया, टेबल से। देखेंगे बहुत ईजी है, इसलिए मैं आपका जो इसकी थ्योरी वाला पार्ट था उसे मैंने नहीं पढ़ाया क्योंकि वो एकदम सेम ट्रांसफार्मर जैसा ही है, इसलिए मैं सीधा न्यूमेरिकल करवा रहा हूँ। एक बार अपने से देखेंगे तो आपको इसकी थ्योरी पूरी समझ में आएगी। थ्योरी इसलिए मैंने नहीं बताया क्योंकि एग्जाम में कभी नहीं पूछता, जब भी पूछता है तो सीधा क्वेश्चन पूछता है, तो मैं क्वेश्चन करवा दे रहा हूँ। तरीका आपका सेम वैसे ही है जैसे आपका किसका था, चोक का, उसका ट्रांसफार्मर का था। ट्रांसफार्मर का मैंने थ्योरी और न्यूमेरिकल दोनों करवाया। अब मेरी दूसरी हेडिंग मेरी चल रही है किसकी भाई, अब यहाँ पे मैं करता हूँ डिजाइन ऑफ कोर की। किसकी, डिजाइन ऑफ कोर की। यहाँ डी ई है, ठीक, ई है डिजाइन ऑफ कोर। कोर की मैं डिजाइन कर रहा हूँ, किसकी भाई, कोर की। ऐसे कोर के बाद किसकी करेंगे, बाइंडिंग की करेंगे। अब यहाँ पे देखें कोर के लिए जब मैं कर रहा हूँ डिजाइनिंग तो मुझे टी ई पता है, ठीक। अब मैं यहाँ पे क्या लगाऊंगा, टोटल टर्न अपान की क्या, वोल्टेज। सेम यही फार्मूला किसके लिए मैंने यूज किया था, ट्रांसफार्मर के लिए। मैं दिखा रहा हूँ एक बार, ये देखिए हमने क्या निकाला, total turn upon induced EMF निकाला था, सेम वही है। टी ई की वैल्यू टोटल टर्न अपान क्या निकाला था, टर्न प्रति वोल्ट में निकाला था, टी ई बोल रहा हूँ, और टी टोटल टर्न है अपान ई, यही फार्मूला मैंने लिखा था ट्रांसफार्मर के लिए, और यही सेम फार्मूला किसके लिए लिख रहा हूँ यहाँ। ये हमारा क्या है, टोटल टर्न है, टर्न है और ई हमारा क्या है, इंड्यूस्ड ईएमएफ। क्लियर हुआ कि नहीं? ये फार्मूला सेम वैसे ही ये फार्मूला होता है आपका E equal to four point four four five M F into T, जहाँ टी आपका क्या है, टर्न है। अब हम इस फार्मूले में ई की वैल्यू पुट कर देते हैं। पुट करने के बाद ये टी से टी कैंसिल हो गया। फाई एम अगर मैं ऊपर की ओर ले आऊँ इधर तो हमारा यह जगह phi M equal to one upon four point four four, यहाँ क्या बचा हुआ है, एफ इंटू टी ई, इतना ही बचेगा क्योंकि ये टी से टी कैंसिल हो गया। इसी फार्मूले में पुट कर देंगे तो हमें या टी की वैल्यू पुट कर देंगे, एफ आपको पता ही है, फ्रिक्वेंसी पचास दिया है क्वेश्चन में ही देख लीजिए, फ्रिक्वेंसी कितना दिया है, पचास दिया है क्वेश्चन में ही, ठीक। इस फार्मूले में पुट कर देंगे तो हमारा निकलेगा फाई एम बराबर हमारा निकल के आ जाएगा one upon four point four four. अब यहाँ पे एफ की वैल्यू फिफ्टी और टी ई की वैल्यू कितना, चौदह। ये मैंने कहाँ से लिया भाई, यहाँ इस टेबल से, ठीक, यहाँ से मैंने ले रखा, तो टी ई की वैल्यू यहाँ रख दिए। अब जब मैं इसे हल किया तो ये हमारा निकल के आया भाई, ये निकल के आया कितना हमारा, ये भी मैं बता दे रहा हूँ, ये निकल के आया हमारा three two one point seven five into ten के पावर माइनस सिक्स। देखेंगे यहाँ यूनिट भी रखेंगे, यूनिट को रखते हुए हम अगर निकालेंगे तो यहाँ पूरा आपका ये हर्ट्ज होगा, ये आपका टर्न का कोई मात्रक नहीं होगा, तो ये सीधा निकल गया। तो ये हमारा किसमें निकल गया, वेबर प्रति मीटर स्क्वायर में। किसमें निकल के आएगा, वेबर प्रति, सॉरी फ्लक्स है ना, तो ये केवल वेबर में निकलेगा। किसमें निकलेगा, केवल वेबर में निकलेगा। अब यहाँ पे हमारे पास बी मैक्स पता ही है, बी मैक्स आपके पास कितना है, वन पॉइंट थ्री वेबर प्रति मीटर स्क्वायर, ये आपके पता है बी मैक्स की। अब यहाँ पे फार्मूले में रख देंगे, फार्मूले में रखेंगे तो देखेंगे हमारा क्या निकल गया, यहाँ एरिया निकालेंगे, कोर का प्रभावी क्षेत्रफल क्या निकालेंगे, प्रभावी क्षेत्रफल। यही काम हम करते थे ट्रांसफार्मर वाला मेरा वीडियो जरूर देखिएगा, ये आपको समझ में आएगा। इस, इस क्षेत्रफल को किससे डिनोट कर रहे हैं, ए आई से, और ये क्या होगा, sorry phi max upon B max, ये होगा फार्मूला। फाई की वैल्यू आपने निकाल रखा है कितना है भाई, three two one point seven five into ten के पावर माइनस सिक्स वेबर प्रति, सॉरी वेबर में है। और अपान में क्या निकालेंगे, बी मैक्स की वैल्यू, बी मैक्स की वैल्यू कितना है वन पॉइंट, ये वेबर में है देखिए, ये वाले वन पॉइंट थ्री वेबर प्रति मीटर स्क्वायर, <coughs> वेबर से वेबर कैंसिल हो जाएगा, मीटर स्क्वायर ऊपर जाएगा तो देखेंगे ये चेंज हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ से निकल के आएगा, देखेंगे इसका जो एरिया निकल के आएगा वो हो जाएगा two point four seven, sorry Two four seven point five M M square, ये क्या आ जाएगा, एरिया निकल के आ जाएगा। ठीक, दिखाई नहीं दे रहा, सॉरी मैं दिखा दे रहा हूँ, ये एरिया निकल के आ जाएगा यहाँ से इतना। ये किसका हो गया, कोर का प्रभावी क्षेत्रफल हो जाएगा। ठीक, अब यहाँ से एक चीज़ और देखेंगे, ये इसे ये यहाँ पे मैं नोट करके रख सकता हूँ। देखेंगे कोर में चोक के कोर के लिए सामान्यतः इस टाइप की स्टैंपिंग लेते हैं। तो स्टैंपिंग ये किस कैसा मॉडल दिखाई दे रहा है, जे टाइप का देख रहा है, देखेंगे इस तरीके से देखेंगे जे, ये इस तरीके से सीधा अगर मैं करूँ तो ये जे इसे इसे क्लॉकवाइज घुमा दीजिए तो ये जे टाइप की स्टैंपिंग हो जाएगी। तो यहाँ पे भी देखेंगे ए कौन सी ए इसकी मोटाई को कह रहे हैं, डी ये वाला एरिया को कह रहे हैं, सी ये वाला एरिया हो जा रहा है और बी ये वाला हो जा रहा है। दो जे टाइप की स्टैंपिंग को लेके इस तरीके से बना सकते हैं ये डिजाइन। क्लियर है। तो अब यहाँ पे स्टैंपिंग की जो भुजा है इसकी माप अगर मैं देखूंगा वाट के हिसाब से मैं ले रहा हूँ, चालीस वाट की मेरी है, चालीस वाट की मेरी ट्यूबलाइट है, बीस वाट की आती है, चालीस आती है, पैंसठ आती है, अस्सी आती है। तो चालीस वाट की मेरी ट्यूबलाइट है, यहाँ ए की साइज ये हो जाएगी, बी की साइज ये हो जाएगी, सी की ये हो जाएगी और डी की ये हो जाएगी। हमने चालीस वाट का ले रखा तो यही वाला रो हमारे इसके काम में आएगा। ठीक है, और ये हमारे इसकी ये स्टैंपिंग के जो चित्र बनेगा वो इस तरीके का चित्र बनाएंगे आप लोग। ठीक है, यहाँ मैंने लिखा चालीस वाट ट्यूब चोक हेतु जे जे स्टैंपिंग वाले कोर का चयन करने पर। अब यहाँ मैं देखें टेबल से ही मैंने देख लिया तो मेरा ए बी सी डी की सबकी माप मुझे मिल जाएगी। तो मुझे मेन जो ज़रूरी था वो किसकी ज़रूरी थी, कोर ए की चौड़ाई। किसकी भाई, क्रोड में कहूँ या कोर कहूँ, क्रोड की चौड़ाई का, और वो चौड़ाई कितनी थी भाई, ए। और ए का जो माप आएगा वो कितना था, बारह पॉइंट फाइव आया था। टेबल जिसके पास होगी वो देख लेना, इतने एम एम है। और पटलन गुणांक जो आ रहा था आपका, ठीक, पटलन गुणांक के एस की वैल्यू जो आ रही थी वो आ रही थी कितनी, पॉइंट नाइन। कितनी आ रही थी, पॉइंट नाइन। यहाँ से अब आप निकालेंगे जो आपका ग्रॉस संपूर्ण क्षेत्रफल या ग्रॉस क्षेत्रफल जो आएगा, ग्रॉस एरिया जो आएगी उसे। तो यहाँ लिख रहे हैं कोर का ग्रॉस क्षेत्रफल एरिया, ठीक, इसे बोलते थे ए आई जी से डिनोट करते थे। सेम वैसे ही मैं ले रहा हूँ जैसे ट्रांसफार्मर के लिए लिया था। ठीक, अब यहाँ पे ये कितना हो जाता था, A upon A upon A I, ये आपका ये ए आई अपान के के एस होता था। क्या होता था, के एस होता था। अब यहाँ पे ए आई की वैल्यू आपने निकाल रखा है, यहाँ से देखेंगे ए आई की वैल्यू ये आई हुई है, और के सॉरी के एस नहीं बल्कि क्या होता था भाई, ग्रास एरिया में निकाला ना, तो ग्रास एरिया के लिए मेरा हो जाता था, सही है कि ए आई अपान के एस। ठीक, अब यहाँ पे मैं निकाल रहा था, इसके लिए देखेंगे ग्रॉस एरिया मैंने निकाला A I upon K S, A I की वैल्यू हमने निकाल रखा था इतना, डिवाइड बाय पॉइंट नाइन, यहाँ से निकल के दो सौ पचहत्तर एम एम स्क्वायर, ये आ गया किसका, ग्रॉस क्षेत्रफल। अब यहाँ से जो क्रोड होगी इसकी टोटल मोटाई निकालेंगे, तो यहाँ से मैं निकालने देखेंगे कोर की कुल मोटाई, अगर यहाँ मैं निकालता हूँ कि कितना मोटा कोर होगा, तो यहाँ से आपका ए जी अपान के ए आई जी मैं कह रहा हूँ, ये अभी जो मैंने निकाला अपान के ए आई, यहाँ से इसकी वैल्यू दिया है हमारे पास कितना है भाई, ए आई जी की वैल्यू 275, कितना है भाई 275, और ए आई की वैल्यू हमारी कितनी है दो सौ सैंतालीस पॉइंट के फाइव। तो यहाँ से अगर इसे डिवाइड करेंगे तो ये कितना आ जाएगा बाईस एम एम, कितना आ जाएगा एम एम स्क्वायर में था तो एक आएगा तो एम एम, ठीक, इसकी क्या हो जाएगी मोटाई, ठीक। अब हम क्या निकालेंगे, डिजाइन ऑफ बाइंडिंग। तो बाइंडिंग के लिए देखिए हमें क्या क्या चाहिए, आई हमारे पास दिया है कितना है zero point four three ampere, शुरू से ले चल रहे हैं। धारा घनत्व या करंट डेंसिटी अगर मैं बात करूं, यहाँ मैं लिख रहा हूँ धारा घनत्व या फिर करंट डेंसिटी की मैं बात करूं, ठीक, वो दिया है कितना है भाई, धारा घनत्व को मैंने रखा था डेल्टा से डिनोट किया था और ये ले रखा था zero point sorry two point three ampere per M M square. ये किसके लिए ले रखा था भाई, कापर के लिए, ठीक, कापर के लिए धारा घनत्व की वैल्यू ले रखा था। अब यहाँ से देखेंगे अनुमानित क्षेत्रफल तार का, यहाँ लिख रहे हैं तार का अनुमानित क्षेत्रफल, क्षेत्रफल, ठीक, अनुमानित क्षेत्रफल स्मॉल ए से डिनोट करते थे। अब ये प्राइमरी यहाँ सेकेंडरी का कोई मतलब है नहीं, तो एक ही हमारा है तो हमने एक ही ले रखा, प्राइमरी सेकेंडरी वाला होता तो हम यहाँ पे पी ले लेते, ठीक। अब ये हो जाएगा आपका आई अपान ये, ठीक, आई अपान डेल्टा, ठीक। आई की वैल्यू आपके पास कितनी है भाई, zero point four three ampere, और डेल्टा की वैल्यू आपने ले रखा 2.3। यहाँ देखेंगे ये एम्पियर था, ये एम्पियर प्रति एम एम स्क्वायर में है, ठीक, एम्पियर से एम्पियर कैंसिल लगेगा, एम एम अगर ऊपर जाएगा तो इसकी जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगा zero point one eight six nine, ठीक, एम एम स्क्वायर, चूँकि ये ऊपर चला जाएगा, एम एम ऊपर चला जाएगा, ठीक है। तो ये आ गया जो तार होगा, चालक होगा, उसका अनुमानित क्षेत्रफल आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से तार का क्या निकालेंगे, अनुमानित व्यास निकालेंगे। क्या निकालेंगे, यहाँ मैं निकाल रहा हूँ तार का, यहाँ परिमाण देखेंगे प्राइमरी और सेकेंडरी नहीं है, ठीक, तार का अनुमानित व्यास निकालेंगे। फार्मूला सेम वैसे ही होगा, व्यास फार्मूला इसे हम कैसे डिनोट करेंगे, डी डैश से इसे डिनोट करेंगे, तो अंडर रूट में क्या हो जाएगा, फोर अपान पाई और इंटू के ए डैश। अगर यही आप ट्रांसफार्मर के लिए ले रहे थे ए डैश पी करते थे, ठीक, यहाँ पे फोर अपान तीन दशमलव एक चार और इंटू के ये एरिया, यही एरिया है ना आपका, तो zero point one eight six nine, ठीक। अब इसे अगर यहाँ से अगर इसे हल करते हैं तो ये हमारा निकल के आ जाएगा जीरो पॉइंट फोर एट, ठीक, seven eight nine M M, ठीक, इतना आपका आ जाएगा तार का अनुमानित क्षेत्रफल, ठीक, तार के व्यास का अनुमानित क्षेत्रफल, ठीक है, ये वैल्यू आपकी आ जाएगी इसके लिए। अब यहाँ पे, अब यहाँ से हम देखेंगे जब पुनः किसके लिए जाएंगे भाई, पुनः इसके लिए हम जाएंगे अब टेबल से देखेंगे। जब टेबल से देखेंगे डी की वैल्यू हमारी इतनी आ रही, डी डैश की वैल्यू हमारी इतनी आ रही। अब हम टेबल से देखेंगे, कहाँ से देखेंगे, टेबल से देखेंगे और इसकी एक्यूरेट वैल्यू लेंगे। तो हम कौन सी वैल्यू ले रहे हैं, मीडियम वाली वैल्यू ले रहे हैं। देखेंगे मीडियम, देखेंगे यहाँ से हम चलेंगे, हमारा कितना था पॉइंट फोर एट उसके करीब में था, तो यहाँ से हम मीडियम कवरिंग वाला लेते हैं हमेशा, वही वाला लेके चल रहे हैं। देखेंगे हम इसे आगे की ओर बढ़ाते चल रहे हैं, हमारा जहाँ पे आएगा पॉइंट एट वाला हम उसे देखते हैं, हमारा पॉइंट एट कहाँ पहुँच रहा है। देखिए देखेंगे हमारा कितना था, पॉइंट फोर एट था, यहाँ पॉइंट सेवन है, तो हम उससे कम का नहीं लेंगे, मैंने कल भी बताया था और आज भी बता दे रहा हूँ, उससे अधिक का लेंगे तो अधिक वाला हमारा कितना आ रहा है पॉइंट फाइव का लेंगे। इससे आगे का मीडियम अगर लेंगे तो हमारा ये वाला डेटा आ जाएगा पॉइंट फाइव सेवन वन का। तो हमारा देखेंगे ये हमारा आ जाएगा इसके, ये वाला हमारा हो जाएगा कैलकुलेटेड और ये हमारा हो जाएगा किसका एक्यूरेटेड, और यही हमारा मीडियम कवरिंग है, मीडियम थिक कवरिंग है, ठीक है। टेबल से देखेंगे ये हमारा इतना नहीं था, बल्कि हमारा टेबल से क्या था, डी डैश की वैल्यू कितनी आ गई थी, जीरो पॉइंट फाइव आ गई थी, ये हमने टेबल से ले रखा था। इसके लिए मीडियम कवरिंग, जो हमारे मीडियम कवरिंग की हम क्या रहे व्यास लेते, मीडियम कवरिंग का व्यास अगर ले रहे थे, ठीक, मीडियम कवरिंग का अगर व्यास ले रहे थे वो कितना आ रहा था, zero point five seven one M M आ रहा था। ये हमने कहाँ से लिया था, टेबल से, ठीक है। अब यहाँ पे अगर प्रतिरोध निकालना चाहते हो तो निकाल सकते हैं, R equal to P upon I square, ठीक, यहाँ से अगर ये भी निकालना चाहे तो निकाल सकते हैं। देखेंगे क्या हो जाएगा उसका प्रतिरोध का फार्मूला, are अगर निकालेंगे तो पी अपान आई स्क्वायर, चूँकि P equal to I R square होता है, यहाँ से देख लेंगे पी बराबर क्या होता है, आई स्क्वायर are होता है। यहाँ से अगर आप निकालेंगे आर निकालेंगे तो पी बाई we हो जाएगा, sorry P by I square हो जाएगा। पी की वैल्यू कितना है चालीस, ठीक, और आई की value zero point four three ampere है, इसका स्क्वायर यहाँ से निकाल लेंगे तो ये डेटा आपका किसका आ जाएगा, आर की वैल्यू आ जाएगी। क्लियर है।
यहाँ से निकाल लेंगे तो आर की वैल्यू आ गई। वोल्टेज ड्रॉप अगर निकालेंगे तो देखेंगे वोल्टेज ड्रॉप आपका निकाला जा सकता है। देखेंगे यहाँ से अगर आर की वैल्यू निकल जाएगी, वोल्टेज ड्रॉप अगर निकालेंगे we equal to क्या हो जाता है, I R. ये किसका फार्मूला होता है, वोल्टेज ड्रॉप का। किसका फार्मूला होता है भाई, वोल्टेज ड्रॉप का फार्मूला होता है। तो देखेंगे इस फार्मूले में रख देंगे zero point sorry zero point four three into चालीस अपान के zero point four three into zero point four three. मैंने इसे दो बार लिख दिया। यहाँ से ये डेटा कैंसिल हो जाएगा, ठीक। जब ये डेटा कैंसिल हो जाएगा तो बचेगा क्या, एक। इसे हल कर लेंगे तो हमारा निकल के आ जाएगा कितना भाई, 93.02 वोल्ट। ये क्या आ जाएगा, इसका वोल्टेज ड्रॉप यानी वी की वैल्यू आ जाएगा, ठीक। वोल्टेज ड्रॉप इसके क्रॉस जो आएगा, चौक के क्रॉस, वो आ जाएगा हमारा कितना, 93.02 एम्पियर। अब यहाँ से वी ई की वैल्यू अगर आपका चौक पर वोल्टता, चौक पर क्या निकालेंगे, चौक पर वोल्टेज कितना होगा, वोल्टता कितनी होगी, ये मैं निकालता हूँ। तो इसे वी ई से वी ई से डिनोट कर रहा हूँ, तो V T upon sorry V T into tan phi, ये फार्मूला होता है, इसे नोट कर लीजिएगा, V T upon V T into tan phi, ठीक। अब यहाँ से वी ई ही मुझे निकालना है, वो क्या है, चौक पर वोल्टेज है, तो यहाँ वी टी की वैल्यू अभी आपने निकाल लिया, यही आपका क्या हो जाएगा, वोल्टेज हो जाएगा, वोल्टेज ड्रॉप हो जाएगा, ठीक। वी टी आपका कितना निकल के आया था, 93.02 इंटू के टेन फाइव की वैल्यू देखें, यहाँ फाइव कितना था, अगर यहाँ से निकाल, कास फाइव आपके पास दिया है, क्वेश्चन में आपका कास फाइव ले रखा है, इसे कैलकुलेटर से चेंज करेंगे, कास फाइव दे रखा पॉइंट फाइव, इसे टेन फाइव में अगर कन्वर्ट करेंगे तो टेन फाइव की वैल्यू यहाँ से निकाल लेंगे तो ये कितना जाएगा, one point seven three two, ठीक, कितना जाएगा, one point seven three two, ये आ जाएगी किसकी, यहाँ कास फाइव की वैल्यू दिया है, कास फाइव से यहाँ से अगर फाइव निकालेंगे तो फाइव आपका निकलेगा कास इनवर्स, यहाँ से अगर निकालेंगे कास इनवर्स 0.5, इसकी वैल्यू अगर निकालेंगे तो फाइव आ जाएगी, और फाइव की फिर वैल्यू यहाँ पुट करके निकाल लेंगे तो यहाँ टेन की वैल्यू आ जाएगी। तरीका मैंने बता दिया, आप लोग कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ ये वैल्यू आ जाएगी। अब इस वैल्यू को अगर हम सॉल्व करते हैं, इस वैल्यू को अगर आपने सॉल्व किया तो ये वैल्यू आपकी आ जाएगी, ये वैल्यू को मैंने हल किया तो हमारा निकल के आ गया एक सौ इकसठ पॉइंट वन टू, ठीक। यहाँ ये वैल्यू हमारी निकल के आ गई, इतनी हमारी क्या आएगी, वोल्टेज है तो ये वोल्ट कह सकते हैं, ठीक है। आगे मैं चलता हूँ, चोक पर टर्न संख्या अगर निकालता हूँ तो ये फार्मूला आपको अभी मैं थोड़ी देर पहले बताया था, टी अपान ई होता है। ई की वैल्यू अभी आपने निकाल लिया, या इसी को आपने क्या कहा था, वी ई कहा था। ई को क्या कहा था आपने, वी ई कहा था, और टी जो आपका था, ठीक, टी ही आपको निकालना है। तो यहाँ पर अगर मैं टोटल टर्न की संख्या निकालता हूँ, टर्न की संख्या से मैं टी से डिनोट कर दे रहा हूँ, ठीक, टोटल टर्न की संख्या अगर मैं टी से डिनोट कर दे रहा हूँ तो वो क्या हो जाएगा, ई स्थान, अब ई नहीं बल्कि मैं वी ई कह रहा हूँ, वी ई इंटू के टी ई, क्योंकि ये ऊपर चला जाएगा। तो वी ई की वैल्यू अभी आपने निकाला कितना है, एक सौ इकसठ पॉइंट वन टू, और टी ई की वैल्यू टेबल से आपने निकाला था कितना है, फोर्टीन। इसे हल करेंगे तो two two five five into six eight point six eight, ठीक, ये किसमें आ जाएगा। अब इसी को एक चेंज कर, ये टर्न है चूँकि इसका कोई मात्रक नहीं होगा, टर्न है, ठीक। तो अब यहाँ पे इसे अगर यहाँ पे इसे लमसम या इसे एक्यूरेट कह सकते हो कितना, टू टू फाइव सिक्स सीधा सीधा कह सकते हो, ठीक है, क्योंकि टर्न पॉइंटों में नहीं होगा, वो पूरा होगा, सीधी सी बात, या ये इसे छोड़ दीजिए या इसे ले लीजिए, क्लियर हो गया। अब यहाँ पे विंडो के लिए लेते हैं, आवश्यक विंडो निकालेंगे खिड़की के क्षेत्रफल की जांच, फार्मूला क्या होगा, उपलब्ध विंडो क्षेत्रफल, ठीक, विंडो क्षेत्रफल का फार्मूला क्या हो जाएगा भाई, विंडो एरिया, उसका फार्मूला क्या हो जाएगा, इसे देखेंगे, विंडो वी डब्ल्यू ए से डिनोट कर रहे हैं, इसका फार्मूला जो होगा देखेंगे थोड़ा सा भिन्न होता है आपका किससे, ट्रांसफार्मर से। ये इंटू के एक कोष्टक में, एक कोष्टक में हो जाएगा सी प्लस डी, ये ए बी सी क्या है आपको बताया था, जे जे स्टैंपिंग की भुजाओं की माप है, माइनस टू ए, ये आप फार्मूले में रखेंगे, यहाँ से निकाल लेंगे। देखेंगे बी की वैल्यू जो आया था वो कितना था, forty five point two five, A की वैल्यू कितनी थी, ये आपका बारह पॉइंट फाइव था, तो टू इंटू बारह पॉइंट फाइव, ठीक, ऐसे ही इधर की ओर आप करेंगे, सी की वैल्यू कितनी थी आपकी, फोर्टी फिफ्टी फोर था, प्लस डी की वैल्यू कितनी थी आपकी, इकतालीस पॉइंट टू फाइव, और आपके उधर की इधर की मैं बात करता हूँ तो माइनस टू ए की वैल्यू बारह पॉइंट फाइव। इस एरिया को सॉल्व करेंगे तो यहाँ से अगर इसे सॉल्व करते हैं, देखेंगे इसे जब सॉल्व करेंगे तो ये पूरा निकल के आ जाएगा five six M M square, ठीक, फोर्टीन चौदह बाईस point fourteen twenty two point fifty six M M square, ये आपका आ जाएगा किसका, आवश्यक विंडो का एरिया। अब यहाँ से सेफ्टी फैक्टर से क्या करेंगे, डिवाइड कर लेंगे, तो यहाँ से एक चीज़ और आपका निकल गया, सेफ्टी फैक्टर अगर आपका निकालते हैं, यहाँ से सेफ्टी फैक्टर स्थान गुणांक अगर मैं कहूँ, प्लेस गुणांक कहते हैं, सेफ्टी फैक्टर नहीं बल्कि प्लेस गुणांक, क्या निकालता हूँ, प्लेस फैक्टर, यहाँ से अगर उसकी वैल्यू निकालते हैं तो देखेंगे प्लेस फैक्टर को एस एफ से 0.8 ये फार्मूला होता है, डी अपान डी वन का स्क्वायर। अब यहाँ पे देखेंगे 0.8 डी की वैल्यू वही जो अनुमानित आपने लिया था कितना आया था, यहाँ से देखेंगे ये वाला एरिया ये और ये आपका एक्यूरेट आया था टेबल से, इसे ले लेंगे अपान टेबल वाली वैल्यू 0.571, इसका अगर स्क्वायर कर लेंगे, यहाँ से अगर इसे सॉल्व करेंगे तो जीरो पॉइंट कितना आ जाएगा, दिखाई नहीं दे रहा भाई, ठीक है, यहाँ से अगर इसे सॉल्व करेंगे तो ये निकल के आ जाएगा six point six one three four two, यहाँ से ये निकल के आ जाएगा इतना, ठीक। अब तार का क्षेत्रफल अगर निकालेंगे, तार का आवश्यक क्षेत्रफल निकालेंगे तो यहाँ पे देखेंगे तार का क्षेत्रफल, ठीक, चालक तार का क्षेत्रफल अगर इसे निकालते हैं तो ये ए से डिनोट कर रहे हैं, ये आपका क्या आता है पाई बाई फोर डी का स्क्वायर, ठीक, ये निकालेंगे तो अब यहाँ पे देखेंगे पाई तीन दशमलव एक चार, चूँकि पाई आर स्क्वायर होता है, देखेंगे पाई आर स्क्वायर होता है या पाई डी स्क्वायर कहें, बात एक ही होती, पाई आर स्क्वायर कहेंगे तो वहीं से वो form pi by four D square है, तो ये देखेंगे ये पाई आर स्क्वायर होता है, ठीक, आर के स्थान पे क्या लिखेंगे डी बाई टू, तो pi into D by two लिख सकते हैं, इसका स्क्वायर, तो यहाँ आ जाएगा पाई दो का बटा चार और ये डी स्क्वायर, तो ये फार्मूला यहाँ पे है वही लिखा गया, घबराइएगा मत इससे बिल्कुल भी। तीन दशमलव एक चार अपान फोर इंटू डी की वैल्यू आपके कितने हैं, पॉइंट फाइव का स्क्वायर है, ठीक, पॉइंट फाइव का स्क्वायर है, यहाँ से निकालेंगे इस वैल्यू को तो ये आ जाएगी zero point one one six three five M M square, ठीक। अब यहाँ पे आवश्यक विंडो क्षेत्रफल निकालेंगे, रिक्वायर्ड आवश्यक विंडो क्षेत्रफल अगर निकालेंगे कितनी मुझे ज़रूरत है, ठीक, क्षेत्रफल आवश्यक विंडो क्षेत्रफल अगर निकालेंगे तो इसे बोलते हैं डब्ल्यू आर, इसका फार्मूला हो जाता है 1.2। एक बार देखेंगे इसका जो थ्योरी है उसे ज़रूर पढ़ लेंगे, थ्योरी बहुत टफ नहीं है, समझ में आ जाएगा, टाइम मिलेगा तो मैं उसका भी एक वीडियो बना दूंगा, फिलहाल इसे देख लीजिए आप। टी ए आपने निकाल रखा है और एस एफ भी आपका अभी निकाला है यहाँ से, ये वैल्यू आप इसमें पुट करेंगे 1.2 इंटू टी ए की वैल्यू आपने निकाला था, कितना निकाला था भाई देख लीजिए, यहाँ टी ए अलग अलग चीज़ें हैं, दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, ये मैं ऐसे कर दे रहा हूँ ताकि कन्फ्यूजन ना हो, ये आपका एरिया है, ठीक है, जो अभी आपने निकाला है, ठीक। देखेंगे टी वाला एरिया जो है ये देखेंगे टी, ये टी ये निकाले थे आप, और ए अभी आपने जो निकाला वो ये है, इनकी वैल्यू रखेंगे, टी अलग अलग है भाई, एक में नहीं है, ठीक, इसकी वैल्यू रखेंगे तो उसकी वैल्यू रखेंगे बाईस छप्पन इंटू इसकी वैल्यू निकालेंगे one point zero point one one six three five. इसे अगर आप सॉल्व अपान में देखेंगे, अपान में क्या है एस एफ, एस एफ की वैल्यू आपने निकाला है, कितना था भाई, ये वैल्यू थी, ये अपान में zero point six one three four two, इसे आप सॉल्व करेंगे तो आपका आ जाएगा, देखेंगे ये आ जाएगा eight six six Point five five M M square. ठीक, अब देखेंगे ये डब्लू आर की वैल्यू है, ये रिक्वायर्ड है ना, तो इसे मैं कह सकता हूँ कि डब्लू आर है, ठीक, डब्लू आर है, डब्लू आर की वैल्यू ये है और डब्लू टोटल की जो वैल्यू थी वो ये निकल के आई थी। तो कौन सा एरिया बड़ा है, ये डब्लू ए बड़ा है और डब्लू आर क्या है, छोटा है। तो यहाँ लिख सकते हैं इसलिए, या अर्थात करके लिख सकता हूँ, अर्थात क्या निकल गया कंक्लूजन हमारा, डब्लू ए बड़ा है किससे, डब्लू आर से। ये यहाँ तक क्वेश्चन आपका सॉल्व होता है। एक बार इस क्वेश्चन को पूरा अच्छे से रिवीजन कर लीजिएगा, कहीं भी अगर कोई पॉइंट छूटता है तो मैं उसे फिर से बताने की कोशिश करूंगा, ठीक है। पूरा क्वेश्चन दिखा दे रहा हूँ, देखेंगे यहाँ से क्वेश्चन शुरू हुआ है, ये बना, इधर कोर की डिजाइन किया मैंने, फिर ये यहाँ हुआ, इसे सॉल्व करेंगे, ठीक, फिर इसे सॉल्व करेंगे, ठीक, ये देख लीजिए, और लास्ट में आपको ये मिलेगा, ठीक। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो समझ में आया होगा। धन्यवाद।